जय हिंद साथियों। तो आइए आज के हम लोग इस वीडियो में एक और नए खबर की ओर हम लोग चर्चा करने वाले हैं। नया खबर हम लोग के लिए खुशखबरी की खबर नहीं है। देश में दिन प्रतिदिन दुख की खबर फैलती जा रही है। पिछले हम लोग खबर में चर्चा किए थे ट्रेन हादसा, और इस खबर में हम लोग चर्चा करने वाले हैं पुल की हादसा। भारत के bihar राज्य में बन रहे एक बहुत ही विशालकाय पुल जिसकी लंबाई लगभग तीन किलोमीटर बताई जाती है। इस पुल का निर्माण निर्माणाधीन कार्य चल रहा था, जो कार्यरत में रहते हुए पुल गिर जाता है। इस पुल का गिरना ये फर्स्ट बार नहीं है, इस पुल ये दूसरा बार गिरा हुआ है। एक बार यह पुल एक साल पहले गिर चुका था और दूसरा बार फिर से ये पुल गिर गया है। इस सेशन में इस पुल के बारे में जानते हैं, ये पुल, इस पुल के गिरने के पीछे रीज़न क्या है। bihar के दो डिस्ट्रिक्ट है जिसका नाम bhagalpur और खगड़िया है। इन दोनों डिस्ट्रिक्ट के बीच में एक पुल का निर्माण किया जा रहा था जिसकी लंबाई लगभग तीन किलोमीटर के आसपास थी, जो पीछे बीते दो दिनों के पहले ध्वस्त हो चुका है पूर्ण रूप से, यानी उसकी लगभग 200 मीटर पुल गिर गई है। bhagalpur और खगड़िया डिस्ट्रिक्ट के बीच बन रहे यह पुल का शुभारंभ bihar के माननीय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार 2014 ईस्वी में किए थे। इन्होंने इस पुल का उद्घाटन 2014 ईस्वी में एक बार नहीं दो बार किए, एक खगड़िया की ओर से, दूसरा bhagalpur की ओर से किए थे। यानी दो दो बार इसका शिलान्यास हुआ bihar में, और शिलान्यास होने के बाद 2014 से इसका कार्य चालू कर दिया गया, जिसका उम्मीद 2019-20 तक पूर्ण रूप से बनकर तैयार हो जाने की थी, लेकिन अभी 2023 तक हो गई है और लगभग 80% काम इसकी फिनिश हो चुकी थी, जो फिर से ध्वस्त होकर कम हो गई है। यह पुल पुनः ध्वस्त हो गई है। यह इस पुल के बनने से 90 किलोमीटर के डिस्टेंस 30 किलोमीटर में बदल जाता है, यानी कि इस पुल, अगर ये पुल नहीं है अभी तो फिलहाल लोगों को 90 किलोमीटर के डिस्टेंस तय करना पड़ रहा है, और इस पुल के बन जाने के कारण 30 किलोमीटर डिस्टेंस हो जाएगी, यानी 60 किलोमीटर की डिस्टेंस कम हो जाएगी इस पुल के बनने से। ये पुल लगभग दो, ये पुल दो बार ध्वस्त हो चुका है। पहला बार जब ध्वस्त हुआ था तो उस समय 29 अप्रैल 2022 को ध्वस्त हुआ था। उस समय भी लोगों से सवाल पूछी गई थी तो उसमें सफ़ेद चिट्ठा दिखा दिया गया कि हमारे यहाँ पुलों में कोई दोष नहीं है, ये हवा, तेज हवा और बारिश के कारण ये पुल ढह गया है। अब समझिए, तेज हवा और बारिश के कारण bihar में पुल ढह रहा है तो दूसरे राज्यों में क्यों नहीं पुल ढह रहा है? ये bihar की हालत है। और फिर जून 2023 में पुनः फिर वही पुल ढह गया है। इस पुल की लागत 1700 करोड़ रुपए के आसपास बताया जा रहा है। ध्वस्त होने का कारण एक सिक्योरिटी गार्ड की मौत हो गई है और अधिक जान माल की क्षति नहीं बताई जाती है। सिक्योरिटी गार्ड के मौत भी कंफर्म नहीं है, लेकिन इस पुल के ध्वस्त होने के बाद से सिक्योरिटी गार्ड दर्शन तक नहीं दे रहे हैं। इसलिए ऐसा माना जा रहा है कि इस पुल के ध्वस्त होने के कारण सिक्योरिटी गार्ड की मौत हो गई है। जिस समय ये पुल ध्वस्त हुई उस समय पूरा गंगा में उथल पुथल मच गया। जैसा आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं, कुछ लोगों ने इसे कैमरे में कैद कर लिया। हाँ, हालांकि वह दिन बहुत खुशनसीब थी कि वह दिन संडे के दिन थी और पिछला बार जिस समय यह पुल ढहा था उस समय भी कोई जान माल की क्षति नहीं हुई थी। इसके पीछे रीज़न क्या है कि उस समय बारिश हो रही थी, तेज़ बारिश और हवा चल रही थी, जिसके कारण कोई भी वर्कर्स काम पे नहीं था और कोई भी जान माल की क्षति नहीं हुई थी। और इस बार भी जान माल की कोई क्षति नहीं हुई, क्योंकि इस बार ढहने वाले दिन संडे था और संडे के कारण सभी कर्मचारी, सभी मजदूर लोग छुट्टी पे थे और उसी में अचानक से पुल ढह गया। जिस दिन पुल ढहने वाला था उसी दिन इंजीनियर ने पहले से अनुमान लगा लिया था कि आज पुल ढह जाएगा। ऐसा वहाँ के सिक्योरिटी, एक और जो सिक्योरिटी गार्ड था उनका मानना है कि उन्हें इंजीनियर द्वारा पता चल गया था कि आज ये पुल ढहने वाला है और वहाँ से इंजीनियर छोड़ के भाग चुके थे। कहाँ से? पुल के सामने से इंजीनियर वहाँ से छोड़ के चले जा चुके थे। पिछले बार 100 मीटर के डिस्टेंस में पुल ढाई थी, यानी 100 मीटर पुल ढह गया था। उस समय सरकार ने इस पर कोई भी संज्ञान नहीं किया और सीधा सीधा इसे छोटे मोटे मामले लेते हुए इस पर पुनः काम स्टार्ट कर दिया गया और इस बार पुनः 200 मीटर की दूरी ढह गई है। यानी इससे कहा जा सकता है कि पूरा पुल में भ्रष्टाचार भ्रष्टाचारी हुआ है, पूरा पुल भ्रष्ट है। अब ये इतना रिस्क हो गया, इतने खतरा हो गया कि यहाँ पे चलना तो दूर की बात, ये पुल खुद ही अपने आप ढह जा रहा है। तो यहाँ पे वाहनों को दौड़ाना कितना मुश्किल होगा। ऐसा इस पुल को पूर्ण रूप से तैयार हो जाने के बाद भी लोगों का मन में एक भय बना रहेगा इस पुल को लेकर। इस सिर्फ लोगों का मन में नहीं, सरकारों के मन में भी भय बना हुआ रहेगा। तो ये पुल इतनी बड़ी समस्या लोगों के लिए बनकर तैयार होने वाली है। और जब ये पुल जब चालू हो जाए और उसके बाद अगर ये ध्वस्त हो तो उस समय लगभग हजारों लोगों की जानें जा सकती है। ये पुल लगभग 80 परसेंट फिनिश हो चुकी थी, लेकिन ध्वस्त होने के कारण ये पुल पुनः पूरा बर्बाद हो चुकी है लगभग। अभी 2019-20 तक इस पुल को फिनिश होने की तैयारी थी, लेकिन ये 2023 आ गई है। पाँच साल लगभग ज़्यादा हो गए, चार साल, लेकिन अभी तक नहीं हो पाई है। मुझे नहीं लग रहा है कि 2025 तक भी हो पाए। इस मेरा मानना है कि इस पर पूर्ण रूप से सीबीआई जांच बैठना चाहिए, इस पुल को पूर्ण रूप से चेक करना चाहिए। और बिहार के मुख्यमंत्री माननीय नीतीश कुमार जी और उप मुख्यमंत्री माननीय तेजस्वी यादव जी, आप लोगों से मेरा यही निवेदन है कि आप लोग इस पुल को बढ़िया से सीबीआई जांच करवा लें। अगर ये कंपनी भ्रष्ट है तो एसपी सिंगला कंपनी के ऊपर कार्रवाई किया जाए और इसकी भरपाई उसी कंपनी के द्वारा किया जाए। ये जो पुल जो बन रहा था, इस इस कंस्ट्रक्शन का कार्य एसपी सिंगला कंपनी के द्वारा लिया गया था। किसके द्वारा? एसपी सिंगला। उन्हीं के देख रेख में ये काम चल रहा था, उन्हीं के अंडर में ये काम चल रहा था। इनके द्वारा हालांकि और भी पुल बनाए गए हैं, लेकिन वो सभी पुल अभी तक ढहे नहीं है। लेकिन पुल निर्माणाधीन में दो बार ढह चुका है, पता नहीं ये पुल कभी चालू हो पाएगा या नहीं। ऐसा उम्मीद जताया जा रहा है कि जब भी ये पुल, अगर इसी पुल को पुनः से रिपेयर किया जाए तो ये आगे और भी बार ढहा जा सकता है। माननीय नीतीश कुमार जी, आप इस समस्या को पूरे रिस्क में नहीं ले रहे हैं। इस बिहार राज्य में बार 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 ऐसी नाकामी देखने को मिल रही है। इसमें क्या हम माने कि इसमें सरकार की भी मिली भगत है, और अगर ऐसा नहीं है तो हम क्या माने कि सरकार असक्षम है इस कार्य को करने में, इस पर जांच बैठाने में। अगर सरकार असक्षम नहीं है तो अभी तक इस पुल को ये बार बार क्यों ढहा जा रहा है? इस पुल का जो आपके कार्यकाल का सबसे बड़ा, आप जिन्हें प्रोजेक्ट मानते हैं, सबसे बड़ा आप कार्य मानते हैं, वही पुल बार बार ढहा जा रहा है। अगर ऐसा नहीं है तो आप अगर असक्षम है, अगर बिहार की अर्थव्यवस्था को, बिहार की न्याय व्यवस्था को सुचारू ढंग से चलाने के लिए, तो आप अपने पद से इस्तीफा दे सकते हैं। बिल्कुल आपको कोई दबाव नहीं है। आप 20-25 सालों से आप ही वहाँ पे मुख्यमंत्री बने बैठे हैं, लेकिन बिहार में अभी तक फिलहाल कोई भी सुधार नहीं देखने को मिल रही है। यही आवाज़ जो भी उठाते हैं बिहार के लिए, उन्हें आप सलाखों के पीछे डलवा देते हो, सलाखों के पीछे वे देखने को मिलते हैं। इसका जीता जागता उदाहरण मनीष कश्यप है। मनीष कश्यप ने पिछले बार भी इस पुल को लेकर बोला था कि ये पुल पुनः ढहेगा, और वही बात आज जाके साकार होता है, ये पुल फिर से ढह जाता है। नीतीश कुमार जी, आप खुद को देश के भावी प्रधानमंत्री माननीय तेजस्वी यादव जी, आप खुद को बिहार के सीएम के रूप में यानी मुख्यमंत्री के रूप में देखते हैं, तो आप लोग इस काम को करने में नाकाम है, तो आप लोग का कोई हक नहीं है कि आप लोग बिहार के सीएम और देश के पीएम बन सके, क्योंकि आप लोग से पूरा बिहार नहीं संभल रहा है तो देश कब संभलेगा ये मुझे भी पता नहीं है। और ऐसे ही चला अगर नीतीश कुमार जी तो आपसे बिहार तो संभल नहीं रहा है तो देश क्या आप देश क्या संभालिएगा। खैर कोई बात नहीं, अभी फिलहाल इस फिलहाल इस पुल को पुनः फिलहाल इस पुल पर सीबीआई जांच होना चाहिए, और इस पुल की सीबीआई जांच होने के बाद जो भी इस पुल में दोषी पाए जाते हैं उन पर कार्रवाई होना चाहिए, उचित कार्रवाई जो है वो होना चाहिए। ये हम लोगों की और पूरे देशवासियों की मांग है। इस पुल पर दोबारा निर्माण नहीं होना चाहिए। ये पुल का पूर्ण रूप से जांच होने के बाद, इस पुल को पूर्ण रूप से ध्वस्त करने के बाद नया कंस्ट्रक्शन, नई तरह से काम होना चाहिए इस पुल के ऊपर। एक बात तो यह सत्य है कि बिहार में पूर्ण रूप से, झारखंड बिहार में पूर्ण रूप से भ्रष्ट है, नीचे से लेकर ऊपर के पदाधिकारी पूर्ण रूप से वे भ्रष्ट है, वे रिश्वत लिए बिना कोई कार्य करते नहीं है। वही फॉर्मूला, वही मेथड यहाँ भी अप्लाई किए जो उन लोगों को आज भारी पड़ रहा है। दो नंबर सामान का इस्तेमाल, यहाँ भी दो नंबर सामानों का इस्तेमाल करके इस ब्रिज का निर्माण करवाएं, जिसके कारण ये पुल बार बार ढहा जा रहा है, बार बार ढहा जा रहा है। और सिर्फ बिहारियों और झारखंडियों का इस्तेमाल वोट बैंक के रूप में किया जाता है और वोट लेने के लिए, अपने सरकार बनाने के लिए लोग करते हैं। ये बात कड़वा है मगर सच है। बिहारियों और झारखंडियों का नसीब ही ऐसा लोग सरकार सब बना दिए, ऐसा लोग लिख देते हैं। वो लोग जब जन्म होता है उसी समय उन लोग का नसीब में ऐसा ही लिख देते हैं कि तुम लोग का सिर्फ जन्म हुआ है वोट डालने के लिए और दूसरे राज्यों में जाकर मजदूरी करने के लिए, नौकर बनने के लिए, मा, मालिक बनने के लिए तुम लोगों के लिए जन्म नहीं हुआ है। ऐसा झारखंडी और बिहारियों की आज की ज़िंदगी हो गई है, ये बात सच है। अगर ऐसा बात नहीं है तो फिर बिहार में एम्स क्यों नहीं है, बिहार में क्रिकेट फील्ड क्यों नहीं है? ये ये सवाल सिर्फ मेरा नहीं है, पूरे बिहार बिहार की जनता की है। आप लोग बिहार और बिहार सरकार के बारे में क्या सोचते हैं, कृपया कमेंट में ज़रूर बताना। तब तक के लिए धन्यवाद।